माइडे स्टुडेंट आप क्लास 10 अक्सराइज 13.3 का कुश्चन नंबर 1 आपके सामने है देखे इस अक्सराइज के अंदर कर्वार्जन ऑफ सोलिड फ्रॉम वन शेप टू अनुदर यानि एक ठोस का एक आकार से दूफरे आकार में रूपा अंतरम करने से क्या परिणाम आते हैं उसके क्या फॉर्मूला है इसके समन्द में कुश्चन्स हैं एक ये कुश्चन्स को हर करते जाएगे पहला कुश्चन आपके सामने है एक मेटेलिक स्पेर ओप रेडियस 4.2 सेंटिमेटर मेल्टेड इन रिकास्ट इन्टू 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 शेप लिए ऐडियस शेंटिमेटर देखिये एक स्पेर जो है यानि गोला है उसकी रेडियस चार पाइंट दो सेंटिमेटर है आपको हाइट ज्याद करना है उचाहिए यहां पर इसका आइंसर दिया हो है लिखित में दिया हुए आप इसको देख लीजिए और समझ दीजिए कैसे निकालना है पहले आपको स्पेर का वोल्यूम निकालना है 4.2 वाले का इसकी गास है और इसके बराबर जो है यह सिलेंडर का वोल्यूम है यानि यह दोनों बराबर है सिलेंडर का वोल्यूम और स्प सेंटिमेटर आजाएगी हिंदी मीडियम की विद्यारती भी इस तरह से आप उत्तर लिख सकते हैं आशा है आपको समय में आगया होगा फिर भी अगर आपको समय में नहीं आया है तो हम आपको डिटेल के अंदर सोलुशन बताते हैं आप देखते जाएए आए देखिए आप को निकालना है वोल्यूम अ उप सोलीट एंड व órüm ऑ सिलेंडर ठीक एक सीलेंडर में एक स्फोलीड है जो इसका फोर्मुले क्या होता है स्फौर्मुले क्या होता है आपको याद हो इंद्र वेलिव जरक दीजिए ठीक है तो यहां पर वेलमोँ उसेट錢 वहुए वह यहां दिया हुआ है question के अंदर कि 22 अपन 7 लेना है और इसका radius है 4.2 cm 4.2 को जो है आप 22 अपन 10 लिख सकते हैं इसका point अठा दीजिए और इसका square करना है cube करना है इसको तीन बार लिखी है इसको ठीक है 42 अपन 10 और यह किसके बराबर है volume of cylinder के तो volume of cylinder का formula क्या है पाई मतलब 22 बटा 7 into r cylinder का r केतना है 6 यानि 22 बटा 7 into 6 into 6 और इसके height भी 6 ही है height पता नहीं हमें यहां पर रखी है आप h पाई r square यानि 6 into 6 और h का जगे h लिख दीजिए h अमें निकालना है अब आप सो इसको solution करेंगे तो देखिए आप जो है यह 7 को यह काटा तो 6 आगया 6 को 3 से काटा तो 2 आगया ओके तू को 10 से काटा 5 आगया यह 4 को 2 से काटा यह 5 आगया और फिर यह 2 को 10 से कटा तो 5 आ गया तो उपर आपके पास में क्या रहा 22 into 42 into 42 ये उपर रहा नीचे क्या रहा 5 into 5 multiply by 5 ये तो उपर का रहा और इसके equal में क्या है इदर कुछ कट नहीं रहा है इसलिए ये आ जाएगा 22 गुणा 6 गुणा 6 h तीक है 22 into 6 into 6 into h और नीचे में आ जाएगा 7 आप और इसको हल कर लिजे इन ट्यून को आप मुल्टिप्लाई करेंगे आपस के अंदर तो ये हो जाएगा आपका 792 और ये एच आएगा और नीचे आएगा 7 इसके बराबर ये है इसको और हल करेंगे तो इसके अंदर जो है 125 का भाग देंगे तो राउंड डेट फीगर तक ले आईए आप इसको ये आएगा 310 और इसके बराबर जो है आप जो है तो एसके बराबर कितना हुआ 310 divided by 113 ठीक है 310 पर 113 का भाग दिया तो आएगा आगा 2.74 ये क्या आएगा सेंटीमेटर ये है इसकी हाइट ओप दी सिलेंडर जो पूछा है प्रस्ते के अंदर प्रस्ते पूछा फाइंड डी हाइट ओब दी सिलेंडर तो इसका जो है बेदन का उंचाई 2.74 सेंटीमेटर ये आपका एंस्वर आ गया पिर भी आगर आपको समझे नहीं आया है तो एक बार फिर हम आपको इसका सोलुशन प्रिक्षा में कैसे लिखना है वो दे रहे हैं इसको पढ़ लिजी हिंदी मीडियम की विद्यार्ती भी इसको पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं थैंक्यू मारे इस्टूडेंट प्लीज लाइक और सब्सक्राइब